नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो Latest News में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, जितने भी छात्र हैं, जिन छात्रों ने नीट के लिए एग्ज़ाम दिया था, तो फाइनली आज के डेट में उन सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट और बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। गाइस, मैं आपको बता दूं कि नीट काउंसलिंग को लेकर गुड न्यूज़, इतने तारीख से काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा। हाई कोर्ट से आया बहुत बड़ा फैसला, अब कम नंबर पे ही इनको government college मिल जाएगा। तो सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल से एंड कम्प्लीटली लाइव प्रूफ बताने वाला हूं। बस आप सबको कंटिन्यू वीडियो में बने रहना है ताकि मैं आप सबको प्रॉपर गाइड कर सकूं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या है, मैं आपको ब्रश सॉरी ब्रश ले लूँ मैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे NEET 2021 counselling all India कोटे की सीटों में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनाई सुनवाई आज। तो गाइस, यहाँ पे क्या है माजरा, पहले इसको जान लेते हैं बेसिकली इसके बारे में कि आपको किन छात्रों को कम नंबर पे government college मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे, तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे ना, यहाँ पे क्या है, नीट काउंसलिंग का शुरू होने का इंतजार कर रहे उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण खबर। नीट परीक्षा के माध्यम से पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल एडमिशन के लिए अन्य पिछड़े वर्ग ओबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस को क्रमशः 27% और 10% आरक्षण देने के केंद्र और मेडिकल काउंसलिंग कमेटी एमसीसी के निर्देश को चुनौती देने वाली याचिका पर उच्चतम न्यायालय सॉरी न्यायालय में आज 16 दिसंबर नवंबर सॉरी यहाँ पे देख पाएंगे आप 16 नवंबर 2021 को सुनवाई होनी है। बता दें कि निर्धारित नियमों एवं कार्यक्रम के मुताबिक ऑल इंडिया कोटे की 50 फीसदी के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया 25 अक्टूबर से ही शुरू होनी थी, लेकिन एमसीसी द्वारा प्रक्रिया को टाला टाल दिया गया है था। साथ ही केंद्र द्वारा उच्चतम न्यायालय में कहा गया था कि काउंसलिंग लंबित इस मामले पर शीर्ष अदालत के आदेश के बाद ही शुरू की जाएंगी। ओके, ये क्लियर हुआ ना। उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, नीट पीजी 2021 काउंसलिंग को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने दायर याचिका को पर, सॉरी को पर शीर्ष अदालत के न्यायाधीशों न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति वीवी नागरत्ना के खंडपीठ ने समाचार एजेंसी पीटीआई के अपडेट के अनुसार केंद्र द्वारा आश्वस्त किए जाने के बाद माना था कि इस मामले पर अदालत के निर्णय के बिना काउंसलिंग से स्टूडेंट के लिए समस्या की स्थिति उत्पन्न होगी। ये भी क्लियर हुआ ना। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे क्या है, न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ से ने कहा था कि हम तब तक आपकी बात मानेंगे जब तक कि छात्रों की काउंसलिंग नहीं ही सॉरी नहीं ही है।
हम आपकी बात मानेंगे, सॉरी मानने की काउंसलिंग तब तक शुरू नहीं हो सक, हो रही है जब बोलने से लगता है आपको डर, तो डरना बंद कीजिए। डाउटनट के English Speaking Course के साथ आज ही जुड़ जाइए। यहाँ पे इंडिया के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा के माध्यम से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप इंग्लिश बोलने में हिचकिचाते हैं या फिर इंटरव्यू के लिए आपको इंग्लिश बोलना है या फिर आप अपने आप को इंग्लिश में हीरो बनाना चाहते हैं तो ये कोर्स आपके लिए है। तो आज ही Doubtnut App पर इस कोर्स को खरीदिए और अपने इंग्लिश बोलने को सपने को पूरा कीजिए। जब तक हम कोई रास्ता तय नहीं कर लेते, अन्यथा छात्रों को गंभीर समस्या होगी। ये हुआ ना। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे आप समझ जाएंगे कि क्या है माजरा, क्या चल रहा है। यहाँ पे क्या है, इस मामले में 21 अक्टूबर 2021 को सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट के खंडपीठ ने केंद्र सरकार से पूछा था कि क्या वो मेडिकल पाठ्यक्रमों के लिए नीट, नीट प्रवेश में आरक्षण के लिए ईडब्ल्यूएस श्रेणी निर्धारित करने के लिए निर्धारित 8 लाख रुपए की वार्षिक आय की सीमा पर फिर से विचार करना चाहेंगी। वही 26 अक्टूबर को केंद्र से सुप्रीम कोर्ट की क्षमता मेडिकल पाठ्यक्रमों के लिए नीट प्रवेश में आरक्षण के लिए ईडब्ल्यूएस श्रेणी निर्धारित करने के लिए सॉरी निर्धारित 8 लाख रुपए वार्षिक आय सीमा निर्धारित करने के अपने फैसले को सही ठहराया। ओके, ये क्लियर हुआ ना आपका। उसके बाद यहाँ पे देखिए, ठहराया। सुप्रीम कोर्ट के समक्ष सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा दायर एक सॉरी हल्फ हल्फनामे में इसके कहा कि राशि तय करने का सिद्धांत तर्कसंगत है और संविधान के अनुच्छेद 14, 15 एंड 16 के अनुरूप है। आपको गाइस मैं आपको बता दूं, देखिए अभी आपको जितने भी छात्र हैं ओबीसी के एंड ईडब्ल्यूएस के ना, उन सभी छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि अब उन सभी को आरक्षण मिलने वाला है। अभी आपको 27% मिलने वाला है, 10% मिलने वाला है आरक्षण। तो अगर आपको यहाँ पे मिलने वाला है आरक्षण ना, तो डेफिनेटली क्या रहेगा कि अगर आपके कम नंबर्स हैं तो कम नंबर पे आपको government college मिल पाएंगे, डेफिनेटली मिल जाएंगे। अगर आप मान लीजिए आपने कम स्कोर कर रखा है, फोर्टी हंड्रेड फिफ्टीन तक कर रखा है, अगर आपको नहीं मिल रहा है government college तो यहाँ पे आप पा पाएंगे, पा, डेफिनेटली पा पाएंगे। अगर ये यहाँ पे ये आरक्षण लागू हो जाता है तब। अभी कब आज सुनवाई होनी है तो आज जैसे इसका न्यूज़ आएगा ना, मैं आप सबको अपडेट करा दूंगा। एंड गाइस बात करते हैं काउंसलिंग को लेकर। काउंसलिंग जब भी होगा आपका नवंबर में ही होगा, नवंबर में मंथ में ही होगा, क्योंकि अभी क्या है नवंबर मंथ जैसे बीतेगा ना आचार संहिता लग जाएगा, तो कोई भी गवर्नमेंट का काम सॉरी कोई भी गवर्नमेंट काम नहीं हो पाएगा यूपी में। तो ऐसा, ऐसा होने से क्या होगा, बहुत से बच्चों की परेशानी आएंगी, इसलिए आपका नवंबर से पहले आप काउंसलिंग कर पाएंगे। जहां तक उम्मीदें हैं, मैं 25 आपको बोल रहा हूँ नवंबर ना, 25 नवंबर तक आप डेफिनेटली काउंसलिंग कर लेंगे, सब कुछ कंप्लीट कर पाएंगे। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो कमेंट बॉक्स में करना, नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रॉपरली बताऊंगा, आपके कमेंट के बेस पे बताऊंगा। एंड गाइस मैं आपको बता दूं, Latest News की तरफ से एक स्मार्टफोन, एक टैबलेट मिलने वाला है। जैसे ही बीस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होंगे आप सबको मिल जाएगा। तो प्लीज़ फटाफट से आप लोग, मात्र 700 सब्सक्राइबर और बचे हुए हैं, फटाफट से आप सब सब्सक्राइब करिए एंड ताकि मैं आप सबको वितरण कर पाऊँ। प्लीज़ इतना आप लोग करना and bye bye, take care. फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। गाइस चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करना, इसके रिलेटेड कोई भी छोटी बड़ी अपडेट आएगी मैं आप सबको अपडेट करा।